कुलू जिला के एक शेत्री अस्पिताल में पिछले नौ माह से महिला विशेशग्य डॉक्टरों के दो पद रिक्त पड़े हैं जिसके कारण लाहुलस्पिती कुलू मंडीक शेत्र की गरवती महिला के साथ अन्य महिलाओं को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है इस अस्पिताल में सरकार ने दो बार महिला विशेशग्य डॉक्टरों के ओडर किये लेकिन महिला विशेशग्य ने अपनी सेवाय देने से इंकार कर दिया कुल्लू अस्पताल में पेचले 9 महिनों से महिला विशेशक्य डॉक्टरों के दो पद खाली है वहीं डॉक्टरों के आगे सरकार भी बेबस नजर आ रही है क्यूंकि सरकार के दो बार ओडर करने के बावजूद भी कुल्लू अस्पताल में महिला विशेशग्य डॉक्टरों ने अपनी सेवा देने से इंकार कर दिया ऐसे में एक तरफ सरकार लोगों को घरद्वार पर स्वास्त सुविधाईं देने की बात करती है और दूसी तरफ कुल्लु जिला में दर्जनों डॉक्टरों की कमी से स्वास्थ सुविधाएं चर्मराई हुई है। कुल्लू अस्पताल में महिलाओं ने कई बार कैबिनेट मंत्री गोविन सिंग ठाकुर उपायुक्त कुल्लू यूनुस वं मुख्य मंत्री को ग्यापन भीज कर महिला विशेशग्य डॉक्टरों के खाली पदों को भरने की मांग की है महिला विशेशग्य डॉक्टरों के ना होने से कुलू अस्पताल में महिला और नवजात शिशु की मौत का मामला विधान सभा में उठा था बावजूद इसके कुलो अस्पताल में गाईनी डॉक्टरों के खाली पद होने से जनता को परिशानियों का सामना करना पर रहा है क्याबिनेट मंत्री गोविन सिंग ठाकुर ने कहा कि वे व्यक्तिगत तोर पर प्रयास कर रहे हैं उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा महिला विशेशग्य डॉक्टरों को दो बार ओडर किये गए थे परन्तु महिला विशेशग्य डॉक्टरों ने किसी कारणवश जोईन नहीं किया उन्होंने कहा कि सरकार ने नोटिस किया है कि कुछ समय के बाद नए बैच में स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की तैनाती की जाएगी एमसी एच सेंटर का फांडेशन किया है और जो लगभग 20 क्रोड की लागत से बनेगा और जिसमें यानि मा और बच्चे का पूरे प्रकार से यानि हर सुविदा से ब्लेस जिसे पैडिटीशन हैं गाइने कॉलोजिस्ट हैं यह सारी सुविदा और अच्छी हम करेंगे तो ज इसलिए कि अब उसका एक स्थाई समाधान की और हम लोग प्रियास रत्त हैं तो इसलिए उसमें कर रहे हैं तो निचलित रूप से आने बारे दिनों जो हमारे डॉक्टर निकले उन में समकोईनों को पोस्ट करेंगे उन्होंने कहा कि केवल हिमाशर प्रदेश में ही नहीं बलकि पूरे देश में डॉक्टरों की कहीं न कहीं कमी खल रही हैं जिससे स्थाई तोर पर इसका समाधान किया जाएगा सिटी चैनल के लिए कुलू से दिलीप ठाकुर की रिपोर्ट